कर लिए सब कंपनी एकाउंट पढ़ रहे हैं तो कंपनी की अगर मैं बात करूं ना सिंपल सी बात अकर हम करें तो जो लॉव होता है ना कोई भी लॉव हो मैं कंपनी लॉव की बात कर रहा हूं तो चलिए कंपनी लिख लेते हैं और कोई भी लॉव हो पहले हमें इसके डेफिनेशन या मीनिंग जिसे कहते हैं हम सिंपल वर्ड में के सर मीनिंग है यह तो कि मीनिंग जितने भी घीवन होती है हमेसा सेक्षे में गीवन होता है ठीक है ना सेक्षे में किसी भी लॉवक्त आने इन कॉंटर्क पढ़आ करने के लिए कैसे काम करना होगा बड़ी सीधी सी बात है कुछ बच्चों का सबसे मेजर जो इशू रहेगा ना चप्टर अभी स्टार्ट करने से कुछ बाते बता दू कि सर हमें सेक्षन लिखके आने हैं क्या एक्जाम में में बहुत सारे यहां पर मित्थे हैं बहुत सारे लोग अपनी मनगड़त बाते बना लेते हैं तो मैं कहूंगा सेक्षन नहीं लिखके आते हो तो कोई फरक नहीं पड़ता यानि आप सेक्षन को याद करिये चाहे याद मत करिये फरक नहीं पड़ता लेकिन दूसरी सच्चाई भी सुन लो अगर आपको सेक्षन याद है न तो उसका मज़ा ला जाएगा और हम class में process करेंगे कि एक भी section ना बचिए सारे section हमें learn हो जाए class के अंदर ही ठीक है तो जितने भी definition से कहां पर given है आपके section 2 में अब कई बार section 2 के अंदर definition कुछ इस तरीके से given होता है और कई बार definition given होता है 1 ठीक है जैसे company की definition के लिए सहारा लिया गया section 20 तो 2 के बाद जो section लगता है इसे हम कई बार subsection कह देते हैं और कई बार clause कह देते हैं तो 2 subsection 20 ये 2 clause 20 अब सर कई बार का मतलब क्या है थोड़ी सी बाते हम journal knowledge की बात कर लेते हैं माल लेते हैं 3 और 1 है तो मैं इसे पढ़ूँगा 3 subsection 1 लेकिन 2 और 1 है तो मैं इसे पढ़ूँगा 2 clause 1 यानि section 2 में definition given होता है तो सिर्फ section 2 के साथ जब भी लगेगा तो उसको clause पढ़ते हैं और आगे बाकी कोई number change हो जाए 2 के अलाबा 1, 3, 4, 5, 6 मैंने कहा जी 6 और 1 कहा दिया तो ये 6 subsection 1 हो जाएगा और यहाँ पर क्या पढ़ेंगे clause एक थोड़ा सा पढ़ने का है सर ABCD और ये 123 की क्यों देते हैं अगर मैं ABCD की बात करूँ ना तो ABCD alphabetical इतने तो है नहीं हमारे पास letter Z तक ही letter है तो जिस law के अंदर definition कम होते हैं वो use क्या करते हैं section 2A2B जैसे कि हमारा Indian contract में 2A2B2C2D2H इस तरीके से तो इतने ज़्यादा नहीं थे आपने कहीं नहीं देखा होगा 2X आ गया 2Z आ गया नहीं देखा होगा लेकिन जिसके अंदर बहुत ज़्यादा होते हैं जैसे company एक चोटा सा लौ नहीं है इंडियन contract तो बहुत चोटा लौ था companies act वो एक बहुत बड़ा और detailed लौ है तो इसके अंदर बड़े सारे number है तो इसलिए बोला ABCD से काम नहीं बनेगा भया यहाँ पर चलेगा 1,2,3,4 total यहाँ पर I think 74 या 76 total definitions है लेकिन हमें इतना नहीं पढ़ना मैं बता रहा हूँ एक बार को तो इसलिए वहाँ पर numbering चलता 1,2,3,4,5,6 basic चीज़े तो आपको exam में section लिख याद हो तो लिख के आईए नहीं हो तो छोड़ दीजिए कोई फरक नहीं पढ़ता लेकिन हाँ गलत section code करोगे तो marks नहीं मिलेगा यह चीज़े फैक्ट है आपने contents आ ठीक लिखा लेकिन अंदर section गलत कोट कर दिया तो आपको marks नहीं मिलने वाला ठीक है न तो चलिए company account पढ़ रहे हैं company law पढ़ रहे हैं तो company law की definition की बात कर लेतना definition आपको जो given है बड़ा simple सा definition given है और definition अगर बात करें तो अब एक होता है हमारे statutory define statutory का मतलब होता है जो कानून जो law के अंदर होता है प्रोविजन्स होते हैं law ने define किया है और इस definition को दो तरीके से define किया जाएगा एक तो law बोल देता है जिसने कानून लिखा था वह यह section इस इस परकें का मतलब किया दो हजार एक एक है कहता है मीन आं और यसे कमपनी शर्हां करा ले सर के कंपनी एक्ट 2013 ये कोई बात थोड़ी ना हुई भाया मैं पूछू company क्या है आपने बोला company act में जिसने registration करा लिया उसे क्या बोलेंगे हम company तो cdc बात होगे तो यादी होगे आपको फिर बोलता है कि सर ऐसा नहीं है सिर्फ इसी law में registration हो अगर कोई पुरानी company है जिसने पुराने law में registration कराया होगा उसको भी हम company बोलेंगे सर पुराना law क्या है ताजा ताजा आपको याद होगा 1956 हुआ करता था पहले कहीं सिगे आपको पुरानी book होगा तो 1956 का जिकर किया जाता था यानि company की definition क्या कहता है कौन से section में कहता है सर दो 20 कहता है section 220 क्या कहता है company का मतलब जिसने अपने आपको company act 2013 में registration करा दिया या एनी previous law के रेजिस्ट्रेशन करा दिया उसे क्या बोलेंगे company यह definition थोड़ा सा clarity नहीं मिल रही भाई यह तो सबसे करके लिखने की कुछ दुरत नहीं है लौ में इतना ही लिखा है या पांच नमबर की थियोरी आ जाए बहुत बच्चे सोचेंगा है नमबर नहीं मिलेगा लिख देंगे company वह है जो company एक्ट के अंदर registration है या एनी previous law में registration है तो अगर यह definition भी लिख्या तो 100 परसेंट आपको नमबर मिलने वाला है लेकिन हम पढ़ने जा रहे हैं तो मार्क्स लेने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं तो हमें समझना पढ़ेगा के company actual क्या है तो company की definition देने में बहुत लोगों का हाथ था बहुत लोगों ने अपने हिसाब से definition दिया जिसमें से मुझे सबसे बढ़िया definition लगता है प्रोफेसर हैने का जो आपके 12th class के अंदर company law के किताब में मिल जाता है वो definition हम देखते हैं कि प्रोफेसर हैने क्या कहते थे प्रोफेसर हैने का कहना था कि भाई company क्या होता है अगर हम बात करें प्रोफेसर हैने का कहना था अब यह प्रोफेसर है क्या हर किसी का जब definition drive होता है न तो definition जब बनाते हैं तो कोई ना कोई अपने experience के साथ उसके अंदर अपने thoughts डालता है जैसे कि आपने science में या फिर आपने business study में पढ़ा होगा टेलर का definition है और भी बहुत सारे हैं जिसके definition given होते हैं तो जो आपके thoughts होते हैं उसके हिसाब से बताते हैं तो ऐसे एक professor हैने हैं जिन्होंने define किया था company को और उन्होंने बोला company भी या एक artificial person है artificial person का मतलब देखेंगे क्या होता है कहता है company a company is a artificial person एक artificial person है और created by law है ये बात तो ठीक कहिए इन्होंने created by law यानि 2013 से ही तो बना है ये और 13 से पहले भी था या नहीं था था सर किसमें था 1950 उससे पहले था या नहीं था उससे पहले भी था सर लेकिन इतना पीछे जाने की जूरत नहीं है तो कौन कहता है company is a artificial person सर artificial person क्या है ये question मार के समझना पड़ेगा having a separate entity separate entity आपको 12th class के अंदर 11th class में स्टार्टिंग में बता दिया जाता है business अलग है और honor दोनों अलग है इसी को तो separate entity कहते हैं business entity कहते हैं तो इसने बोला कि भी या company की भी separate entity होती है with the perpetual succession perpetual succession क्या होता है सर इसको भी समझना पड़ेगा और common seal इसको समझना पड़ेगा यानि इन सारी बातों को जिसके नीचे अंडर लाइन किया हुआ इन बातों को एक एक करके समझ लेना तो definition हमारा कातम हो जाता है company का तो अगर मैं बात करूं इन सभी बातों को कि कि इनका मतलब क्या है तो सबसे पहले हम बात करते हैं अ है कि अ हमीं कि बात करते osób के अचल को मतलब क्या होता है सब्सक्या्याद करें मंतलब मतलब वेक्प्ति तो से काम टीप रिए लेकिन उसके अंदर एक मिनॉचिण परसन नहीं है कि मतलब बना आया हुआ है तो artificial person का मतलब है सर कि अगर कोई company जैसे माल लेते हैं एक xyz है xyz limited है सर और इसका honor माल लेते हैं कि मुके संबानी है तो आपको पता है कि यह company और यह दोनों आपस में क्या-क्या है अलग है अगर आपके साथ कोई भी fraud होता है कोई भी fraud होता है तो आप मुके संबानी के उपर case करोगे या फिर आप company के उपर case करोगे उसके माल लेते हैं जीयो का ही example ले लूँ अगर जीयो का अपने recharge कराया और जीयो का recharge कराने के बाद आपका recharge नहीं हुआ तो आप जीयो के उपर claim करोगे ऐसा थोड़ी है मुके संबानी के घर में कुछ जाओ गया तो आप किसके उपर claim करोगे जीयो का मतलब इसके उपर case कर रहे और बता इसको फांसी दे दिया जाए गया नहीं दे सकते क्यों क्योंकि यह artificial हो ठेक है तो बोला गया भाया इस definition से इस meaning से बताना चाहते हैं प्रोफेसर हैने के company ना एक artificial person है मतलब law के द्वारा law के अंदर registered है और एक person के तरीके से काम करेगा company हमारा इसके बाद देखा जाए तो उन्होंने क्या कहा इसके बाद इन्होंने कहा created by law ठीक है having separate entity सर सेपरेट entity का मतलब इसका अस्तित्व एक अलग होता है separate entity जिसको हम separate legal entity भी कहते हैं बड़ी interesting कहानी है इसके ओपर separate legal entity कई बार ना question exam में पूछ लिया जाता है कि भाया separate legal entity क्या होता है बताओ दस नंबर का पंदरा नंबर का और एक बार ने धेरो बार question पूछा गया है तो separate legal entity का मतलब तो हमने बस यही पढ़ा है कि मान लेते हैं कि Reliance company है Reliance company और मान लेते हैं कि मुके संबानी इन दोनों company की अगर बात करें तो separate legal entity तो सर यही होता है कि मालिक अलग है और company अलग है that is separate legal entity लेकिन यह questions आपका आता है इस law को तभी तो चला रहा है तो एक judgment है अठारा सो सत्तानवे का 1897 का judgment है वहाँ पे इंग्लेंड क्यूंकि देखो उस टाइम पे जो जितने law है ना basically company law हो चाहे कुछ भी हो इस इंडिया company आपने अगर कोई हिस्ट्री में देखो तो बहुत पुरानी चीज़े तो यह जाज सर इंग्लिश यानि यूके से जादा से जादा ड्राइव हो क्या है तो यूके के अंदर ही क्या था यूके के अंदर ना पॉंड चलता है है ना प बनाये करते थे किसके लिए military के लिए जो वहां के आर्मी फॉज से ना तो सालोमन का काम क्या था वह जूते बनाये करता था उनके लिए स्टार्टिंग में इनका बिजनस इतना नहीं चल रहा था लेकिन धीरे धीरे जब बनाने लगा तो जब फॉज को पहनाये गया इनके सूज कई बार टेस्ट भी किये गया तो पाया गया कि इनके जूते वाक्टे में टिकाओ है और बहुत मतलब हेल्प कर सकता है हमारे इसने बोला कि हम कंपनी बनाएंगे तो इन्होंने बनाया सालोमन वर्सिस सालोमन यानि सालोमन और कंपनी बनाया सालोमन इनका नाम है सालोमन कंपनी बनाया तो सर कंपनी बनाने के लिए जो इनका सोल प्रोप्राइटर वाला बिजनस था जो इनका सोल प्रोप्राइटर वाला बिजनस था कंपनी बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा इस बिजनस को इस कंपनी के अंदर मि कंपनी बन पाएगा और इस बिजनस को जब खरीदेगा तो यह इस बिजनस के बदले पेमिंट करेगा ऐसा कुछ कहानी होना चाहिए परचेस कंसिट्रेशन ठीक है तो इस बिजनस को खरीदने के लिए इस इस कंपनी ने 39,000 पाउंड की बोली लगाई और इस कंपनी को एक्वायर कर लिया एक्वायर करने के बाद इस कंपनी ने क्या करा इस कंपनी की एंट्री 900,000 तो पाउंड इनको दे दिये गए 9,000 पाउंड दे दिये गए और बाकी के 30,000 के यहाँ पे अलग-अलग कर दिये गए दो टुकड़े यानि इस company के अंदर इस company के अंदर investment जो आ चुका है वो कितने का आ चुका है 30,000 पाउंड के जिसमें से इन्होंने 20,000 शेयर और 10,000 डिवेंचर रखा 20,000 शेयर और 10,000 क्या रखा इन्होंने डिवेंचर रखा company formation हो गया और यह जो share दिये ना पता है किसको दिये अपने family वाले को क्योंकि shares company होता है ना तो 7 member की जुरत होती आपको थोड़ा बहुत याद हो तो किसी भी limited company के अंदर साथ तो एक यह खुद हो गया दूसरे number इसकी wife और चार इसके बेटे और एक इसकी बेटी सभी को एक एक share दे दिया यह पूरा परिबार इस company के अंदर shareholder बन गया और इसने क्या करा debenture issue कर दिये और debenture secured issue कर दिये तो secured का मतलब क्या होता है किस debenture के against जितने भी assets थे उसने यहां गिर भी रख दिया company बिल्कुल ठीक ठाक चल रही है कोई दिक्कत ने company को बहुत बड़े बड़े order भी मिलना चालो हो गया company ठीक ठाक चलने लगी अब company के अंदर कितने share holder है साथ है कोने वो है उसकी wife उसके चार बेटे और एक उसकी बेटी और company ने 20,000 के share दिये थे और 10,000 के क्या दिये थे debenture और debenture भी किसको issue कर दिये है हमने खुद कोई debenture दो तरीके के liability दो तरीके का हो सकता है सर एक हो सकता है secured और एक हो सकता है हमारा unsecured हो सकते ने अब secured और unsecured में क्या फरक है कि जब कभी भी company insolvent होता है company का जब liquidation होता है तो सबसे पहले secured वाले का पैसा लोटाया जाएगा फिर किसका लोटाया जाएगा unsecured अगर पैसे बचेंगे तो ठीक नहीं तो नहीं मिलेगा समझे बात मैं समझाता हूँ थोड़ा सा और explain कर दोता है उसको मान लेते हैं मेरे पास debt भी 10,000 का है ठीक है नहीं 10,000 और प्लस 7,000 रुपे का ये मेरा creditor है और ये मेरा मान लेते हैं तो कंपनी के करजा कितना हो गया टोटल कंपनी के उपर liability कितने का हो गया टोटल 17,000 का हो गया अब कंपनी इंसॉल्वेंट हो रहा है कंपनी ने अपने assets बीच दिये और assets जो है न वो 12,000 रुपे के भीके तो कंपनी इस 12,000 को क्योंकि debenture हमारा secured है तो 12,000 सारा का सारा पहले इसको दे देगी यानि इसके 10,000 पहले चैंसल और इसको कितने मिलेंगे सिर्फ दो हजार यह बोलेगा भाई मेरे बाकी के 5000 बोलेगा सौरी नहीं मिलेगा क्योंकि आप unsecured हो यही कहता है पहले secured वाले को दो फिर unsecured वाले कहां नहीं समझ मारी है आपको यह ठीक इसी तरीके से अगर देखा जाए तो यहां पे कंपनी के 30,000 थे पिक्योर और उन्सेक्योर और इन्हें ने जब काम स्टार्ट किया बिजनस कर रहे थे बहुत अच्छा इनका बिजनस चली रहा था इनके पास ना 7,000 बड़ी अमाउंट हुआ करते थी उस टाइम पे बहुत बड़ा अमाउंट था यह तो इस टाइम के इसाप से कंपनी सोचो कितनी बड़ी कंपनी रही होगी तो 7,000 के क्या थे इसके क्रेडिटर 10,000 के क्या थे डिवेंचर और बाकी 20,000 के क्या थे शेर सी यह सेनेरियो चल ला था कंपनी के अंदर सारा दीरे धीरे क्योंकि धीरे धीरे टाइम भी था और कंपनी के लौस आने चालों गया प्रॉफिट के जगाए रोस आना चालो। सालो मन ने decide क्या यार company बंद कर दे जब company बंद करने का इन्होंने decision लिया था company को बंद कर दे ते हैं तो company जब Salomon ने company बंद करने का फैसला लिया तो इसने सबसे पहले क्या करा? अपना जितना भी assets था उस assets को क्या कर दिया? sold कर दिया सहब और सारे एसेट जब इसने बेचे न है तो मात्र इनके सारे के सारे एसेट कितने के बिके 6000 के बिके बस सारा 6000 रुपे मैं बोल रहा हूँ कई बार आप एक्जाम के अंदर पाउंड बताना है कितने के बेच पाया 6000 और company के अपर debt वही था 2000 और plus 7000 का क्या था स्वरी 20 मैंने बोल दिया 10 10000 का debenture था debt और 7000 का क्या था creditor अब creditor क्या होंगे secure होंगे and secure होंगे and secure होंगे और यह क्या होगा secure और secure debenture जो मजे की बात है तान जो सिक्योर डिओंचर था पता कि ने लिया था इन्होंने अपने फैमिली वालों को ही दे रखा था म यानि सालोमन के परिवार के पास चेर और सालोमन के परिवार के पास करें एव भी ऐए और बाहर वालोंने जो इसको उधार कम्पनी बंद और 시간 a सारा का सारा लायवलिटीज खतम करके हम पश्चुटी कर रहें इसको कहानी को तो उसनी क्या करा जब एसेट's 6000 विख रहे थे थे तो ये क्या भीके थे इसके सारे ऐसेट्स उसने ये सारा-का सारा ऐसेटों उठा के और ये डिवेंचर holder को दे दिया किसको दे दिया तो दोड़ेंशी एठ परिवार होंन के जोपारे नमबर के आएगा तो जो दूसरे परसन थे क्रेडिटर उसको बड़ा गुस्सा आया इस बात पर गुस्सा क्या यार यह तुम्हारे पास तो थे डिवेंचर तो तुमने पैसे ले लिए यह तो बेच बाच के के भाईया ऐसा हुआ है जस साहब को बोला कि इन्होंने एक कंपनी बनाए एक कंपनी में डिवेंचर भी खुद को दे रखा है शेयर भी खुद को दे रखा रैसेट्स बेचा और पहले डिवेंचर को मिलना चाहिए और खुद ही ले गया पैसे तो इसी के जिम में देख लो इनके पास हमारे पैसे तो मिले ही नहीं कोट ने कहा कोट का जज्जमेंट आया उस दिन के भाईया कंपनी अलग होता है और अलग होता है और यहां पे सालो मनने सारे के सारे रूल एंड रेगुलेशन को अच्छे से फॉलो करके काम किया कोई ऐसा नहीं किया किसी रूल को तोड़ा है तो सौरी क्रेडिटर आपको पैसे नहीं मिलेंगे और यह पैसे किसके हक में जाएगा वहां से क्रियेट हो जाता है कि अच्छा कोई सेपरेट एंटिटी का मतलब यह होता है तो आपके एक्जाम में दस नंबर का सवाल आ जाए तो यह पूरी कहानी लिख के आ जाता है अच्छा सथ कि इसके बाद अगर हम बात करें डेफिनीशन की हम डेफिनीशन पर दुबारा आ जाते हैं तो डेफिनीशन पर अगर हम आ जाएं दुबारा से तो डेफिनीशन क्या कहता था कि कंपनी एक आर्टिफिशल परसन मतलब कंपनी अलग होता है अलग होता बात भी perpetual succession perpetual consideration क्या होता है perpetual succession होता है कि जैसे माल लो एक x過去 xyz limited company है ठीक है और इस company के अंदर तीन share-holder है रहाए माल लेते हैं five share holders याыс seven share holder ओना की distint चार पांक छे और एक साथ साथ शेयर होल्डर है और ये सातों के सातों घूमने के लिए निकले हैं ये सातों के सातों मान लोग घूमने के लिए निकले हैं सातों शेयर होल्डर अब ये सातों के सातों घूमने के लिए निकले हैं और मान लिया जाए एक दुरघटना हुई कि इस कार का जिस कार के अंदर ये बैठे हुए है इस कार का accident हो जाता है और accident में ये साथो के साथो नहीं बचते क्या हो जाता है इनका death हो जाता है साथो को साथो अब shares किसके पास है इनके पास है भाई तो कंपणी के जो शेयरहोलडर है तो जितने भी इसके पास शेयर थे इसके शेयर सारे के सारे transfer हो जाेंगे किसके नाम पर इसके nominee के नाम पर सेम Gel हर जिगा चलने वालाहिकर इसके share भी transfer हो जाएंगे किसके नाम पर nominee इसके भी शिएर किसके नाम पर nominee रिजिए कहा है कि unpack अर्वाज्छ के नाम अगर मान लो nominee नहीं वह तो तो उस शेर्ज का जो भी पेमिंट कर देगा जो भी लीगल उसका री faldentasiट फोगा जो जिसके देख रिख में हैस्जा अब ये कंपनी हमारी बंद उ गई कम्पनी के सारे शेर होल्डर सो मर गए क्या कंपनी हमारी बंद ऊई क्या नहीं तो तो ऐसा काम जो कि कभी रुक नहीं सकता उसे बोलते हैं परपेच्वल और सेसेशन का मतलब कभी खतम नहीं हो सकता सेसेशन का मतलब होता है खतम होना तो परपेच्वल सेसेशन क्या कहता है सर परपेच्वल सेसेशन का मतलब होता है कि वो जिस जो कि कभी खतम नहीं हो सकता त perpetual cessation जो कभी मर नहीं सकता company ठीक है perpetual cessation के कुछ definition है जैसे लिखा हुआ in case of death of member member कोन होते company के shareholder in case of death of member share held by him waste in his legal representative transfer कर दिया जाएगा और इस nominee जो भी nominee exist कर रहा होगा similarly in case of insolvency member of shares held by himself waste in the official assignee जो official assignee होगा उसको दे दिया जाएगा simple सी बात है death के case में nominee और अगर death हो जाता है insolvency के case में तब भी उसके nominee को दे दिया जाएगा यानि company खतम होने वाली बात नहीं है इसके बाद common seal की बात करते हैं कहते हैं सर इसका नहीं common seal होता है common seal क्या है सर common seal क्या होता है stamp को common seal कहते हैं जो आपने देखा होगा हर जगा पर भी यह stamp होता है उससे common seal कहा जाता है हम नॉर्मली इसको stamp के नाम से जानते हैं मोहर के नाम से जानते हैं और law के अंदर इसको बोला जाता है common seal सर इसका definition से क्या तालूख है हमें एक बात तो समझ में आ गया के company artificial person हाँ भाई company अलग है owner अलग है दूसरी बात company separate entity है ठीक है भाई साब अलग है अलग है सालो मन company है अगर आपने बोला सर एक्स वाई जेड लिमिटेड एक अलग company है तो बट अव्वेस है अगर यह अलग company है और अलग company है तो आप इस company के आपको अगर इस company ने कुछ भी दिया लिखित में कुछ भी लिखिके दिया के मैं आपको यह चीज़े देता हूं आपने समान खरीदा company क्या कहते है company की guarantee मिली है कंपणी की guarantee तो इसका मतलब अगर किसी व्यक्ति ने अगर किसी व्यक्ति से आप पकड़ लो बोलो के भाई मेरे पैसे कब लोटाएगा बता उसने बोलो दो मेने बाद दूगा बोलोगा पक्का guarantee दे रहा हूं उससे पेपर पर साइन करा लोगे और आपको तसल्ली हो जाए जो भी उसको चला रहा होगा वो यहां पर stamp लगा देगा अगर उस document के उपर stamp लगा हुआ है तो वह valid अधर्वाइस उस document की कोई value नहीं है तो मैं कह सकता हूं यह जो होता है company का signature है एक तरीके से company का signature है तो देखो definition में जो professor हैनी ने कहा सारी बातों को ठीक कहा है अगर हम द log ender बने का definition पहले वाले क्या देखा company जो की log ender रिजिस्टर जाए सेपरेट एंटिटी है कैसे प्रूफ हुआ सेपरेट एंटिटी सालोमन वर्सिस सालोमन केस से perpetual cessation company कभी मरने वाला नहीं है चलता रहेगा एक कॉमन सील है company का अपना खुद का एक स्टेम्प होता है signature होता है जो लगेगा तभी वैलिड माना जाएगा सर इस definition को मैं इसलिए priority कहता हूं कि एक definition से हमारे काफी सारे questions सतम हो जाते हैं इसके बाद company के आता है कि सर feature क्या है company का feature क्या है तो जो underline क्या है number one feature यह feature ही तो है company का कि company एक artificial person है number दो यह separate entity है यह भी तो company का एक feature ही है क्या ही है हमारा separate entity perpetual sensation सर यह भी तो company का क्या है हमारा feature ही है सर company का खुद का common seal होता है तो यह भी क्या है पात करते है सर इसके करेक्टर स्किच्च या फिर feature की बात करते हैं फीचर में सबसे पहले इन्कॉर्प्रेटेड ऑसोसीएशन पहला feature है incorporate असोसीएशन सर इन्कॉर्प्रेट का मतलब क्या होता है incorporate का मतलब होता है बनना incorporate का मतलब होता है बनना आपने देखा होगा कई बार किसी चीज़ को बनाते हैं तो बहुत लोग दिमाग लगाते हैं ऐसे कर नहीं वैसे कर ये कर वो कर इस तरीके सर डॉक्यमेंटेशन काम कर उसके बाद finally बोलता है अब ये बनके हमारा क्या होगा है तैयार होगा है तो आप देखो के बहुत सारे लोग पेपर वर्क कर रहे हैं इसका मतलब भईया कुछ बनाना चाहरे हैं और क्या बनाना चाहरे हैं company क्या है हमारा incorporation of association association का मतलब होता है काफी सारे लोगों को मिलाना बहुत सारे लोगों को मिला के घट्टा करके कोई चीज़ बनाना क्यूंकि कंपनी जो है लिमिटेड कंपनी साथ लोग चाहिए वैसे वन परसंट कंपनी का भी सारे लोगों को आसे लिमिटेड लाइबिलीटी क्या चीज़ है लिमिटेड लाइबिलीटी होता क्या है तो basically limited liability अब मान लो आप ये आप हो और आप ने मान लेते हैं जनता limited का share खरीदा जनता limited का share खरीदा और sir कितने share खरीदे आपने 10 रुपे का face value वाला एक share खरीदा ठीक है company ने आपसे क्या कहा कि भाई साब अभी मुझे 10 मत दो मुझे अभी 8 ही दो company ने कितने मांगे आठ ही मांगे तो आपने 8 पेड कर दिया क्या ऐसा possible होता है कि company कम मांगता है इतने सारे question में हो सकता है possible company ने कितने मांगे आपसे 8 यानि आप जैसे 8 रुपे देते हो आप इस company के क्या बन गए मालिक आप इस company के क्या बन गए ओनर या company के अंदर जो भी कुछ होने वाला है ना company के अंदर कोई भी कुछ होगा नुकसान फाइदा सब आपको देखना पड़ेगा company बंद हो गई और company के अंदर बहुत सारा करजा आ गया मान लेते हैं पचास अजार रुपे का करजा आ ग किने कमपनी नुक्सान में चले गई कमपनी लिकुडेट हो गई company बंद होने जा रही है कंपणी के ऊपर करजा कि 50,000 क्या आप अपने घर से पैसे तो लाओगे लेकिन 50,000 नहीं लाद है आप लेके आओगे अपने घर से सरे और सरे दो रुपे क्योंकि आपने इस company की पूरी थोड़ी न ले ली थी क्योंकि लाइबलीटी तो सबकी जिम्मेदारी बनती है अकेले आपकी थोड़ी बनेगी आपकी जिम्मेदारी 10 रुपे तक की है तो आपकी लाइबलीटी company की 50,000 लेकिन आपके ओपर liability कितना है सिरिफ और सिरिफ तो कह सकते हैं company एक limited liability होता है शेयर होल्डर पे उसके शेयर होल्डर पे क्या होता है हमारा limited liability तो क्या ये company का feature होगिया एक तरीके से देखा जाये तो कॉमन सील हो गया, लिमिटेट लाइबलिटी, ट्रांसफर फ्रीली, ट्रांसफर फ्रीली, सर ये चीजे न हमने देखा था, मर गए थे सब, इसके शेर किसको गया था, इसके नॉमनी को, तो जब कभी भी हम शेर मान लेते हैं, एक व्यक्ति है, और इस व्यक्ति के पास कोई भ बोला जाता है, ट्रांसफर करना तो एक कमपनी का फीचर है, कि आप अपने ओनर्सिप किसी को भी दे सकते हो, तो ट्रांसफर फ्रीली है, मतलब कि आपके ऊपर कोई रिस्ट्रेक्शन नहीं लगाए जाएगा, ये ट्रांसफर फ्रीली की बात करें, तो सरिफ और सरिफ लि होता है, अपको जैसे आपकी कमपनी है, माल लेते हैं, आपकी कमपनी आपनी के पास कुछ एसेट्स होगे न अब माझ लेते हैं, आपके पास ने कार होता है तो कार जब खरीदने जाते है ना तो वहां पे motor vehicles act के अंदर registration कराना पड़ता है उसको यानि उसके अंदर document होते हैं अकर वो document आपके नाम पे नहीं होगा तो आपकी नहीं मानी जाएगी जिसे RC के नाम से हम जानते हैं अकर XYZ Limited के नाम पे होगा अब मान लेते हैं Ola है Uber है इनके पास इतने सारे कार है तो यह किसका कार है आप Ola का कार है Ola एक company separate है तो वो सारे कार का जो honor होगा बहुत सारे तो चलो rented भी होते हैं जो car का honor होगा अगर जो भी उसके अपने taxi होगे वो किसके नाम पे होगा Ola company के नाम के ना के उसके honor के नाम पे होगा समझे बात तो company के सारे क्या होते हैं अपने separate property होगा company का अपना यह भी क्या है company का feature ठीक है ना मतलब company के नाम पे assets खरीदा जा सकता है इसके बाद company can sue and be sued का मतलब होता है केस कर देना केस कर देना और आप केस करोगे तो आपके उपर भी तो हो सकता है ने कि तो company किसी पर केस भी कर सकता और company के उपर भी केस कर सकता है ऐसा तो नहीं होगा कि मैं केस करूँगा मेरे उपर कोई करी नहीं सकता ऐसा तो possible नहीं है क्योंकि एसा possible क्यों हो फाया क्योंकि company कैमारा separate entity है तेरो सारे example देखोगे company के उपर किसे case कर दिया जैसे मान लेते हैं कुछ एक company है जैसे किसी के साथ fraud प्रफाड हो गया उसने क्या करा उसके उपर मानहानी कर दिया या कोई केस मुकदमा दर्ज निया और कंपनी वह केस को लड़ रही होती काफे टाइम तक जैसे की इंकम टेस्स ओन वोड़ाफोन के उपर केस कर रखा है क्या कि मेरे टेक्स के पैसे नहीं दे रहा तो इंकम और company के ऊपर भी case किया जा सकता है तो यह क्या थे हमारे company के एक बार फटा फट से feature देखो अब इसको पूरा आपको explain करना है सिर्फ point बोलेगा बच्चा point point लिखके आजाए तो बचपन वाली बात नहीं करना बिल्कुल point point लिखके आजाए यह अब आपको पूरा explain करना होगा ठीक है न तो पहला क्या है company का meaning company का meaning क्या है company वो है जो इसने company एक्ट में registration करा रखा या फिर उससे previous law में registration करा रखा है company यह कौन सा definition था यह आपका statutory definition था आपका जो की आपके law में mention है दूसरा भाई यह प्रोफेसर हैनर ने बताया company इस अ आर्टिफीचियल परसंट क्रियेटीड वाई लॉविद सेपरेट एंटिटी और perpetual cessation and common seal जो की प्रोफेसर हैनर ने बताया वही क्या मन जाता है सर हमारा फीचर बन जाता है फीचर में क्या है company एक incorporated association है associated है बहुत सारे person को मिलके बनाया जाता है यह एक artificial person है company एक अलग विखती है जो की अपना अलग काम करती है separate legal company separate legal entity है सर किसी ना किसी के नाम पर transfer कर दिया जाएगा सर limited liability अगर आपके company में 10 रुपे की हिस्सेदारी है तो आपका करजा भी liability भी कितना बनेगा 10 रुपे के बराबर होगा ना कि जितनी पूरी company के liability आप ही responsible हो जाओगे common seal company के पास अपने signature करने का भी power होता है जो stamp के थुरू करते है common seal का मतलब उस company का क्या है स्टेंप है ट्रांस्पलिटी अप शियर कमपनी अपने शियर किसी को दे सकता है इजिली उसके उपर कोई बाउंडेशन नहीं है आपका separate property company can purchase its own name अपने नाम पे property को पर्चेस कर सकता है और company के पास capacity है कि किसी के उपर case कर सकता है सहाब यह पंदरा नंबर का यह चप्टर कितने नंबर का बताया था मैंने 18 नंबर का कितने चप्टर इसके अंदर देख लेते हैं यूनिट में कंपनी का मीनिंग एंड फीचर और कंपनी एडिमिनिस्ट्रेटिव काइंड अफ कंपनी तो बात करें कंपनी का मीनिंग अभी पढ़ लिया और फीचर हमने पढ़ लिया चैप्टर वन जो है हमारा 90 परसेंट खतम हो गया इसमें से 10 नंबर का सवाल मान के चलो टम जो भी पेपर आएगा आप 10 यह लोगे या पास्टे के पेपर को इवेलुएट करोगे 10 मार्क्स का कुश्टन पूछा ही पूछा जाएगा what is the meaning of company और इसके फीचर और जरूरी नहीं यह यह आए जो हमने यह देखा है न पर्टि लीगल एंटिटी तो सेपरेट लीगल एंटिटी को डिफाइन करके वहां पर क्या एक्स्प्रेंड करना है में इसके केज लॉस कौन से वाले सालोमन वर्सिस आर्टिफीचल परसन इसको भी पूरा डिफाइन करना पड़ेगा इन सभी के वैसे मैं नोट्स दे दूंगा ज देख सकते हो सेक्षन लिखो मत लिखो कोई फरक नहीं पड़ता बट एकूरेट आपको लिखना होगा सर इसके बाद भी कुछ चेप्टर में पेंडिंग है कि जी हां इसके बाद इस चेप्टर में पेंडिंग है लिफ्टिंग औफ कॉर्परेट विल क्या होता है और उसक पर सामको साथ बजे अकाउंट की क्लास को आज थोड़ा सा जो कंटेंट सा उस रड़ी होने की ना बज़े से मैंने क्या करा यहां पर आपको एक कंपनी लौका थोड़ा सा सिंपल सा पॉइंट बता दिया यह PDF नोट्स आपको मिल जाएंगे यहां पर बता रखा artificial person क्योंकि पूछा जाएगा सर artificial person क्या होता है उसके डेफिनिशन लिगीवन है आपका कंपनी कंपनी केन नौट आपका फॉल इल बिमार नहीं पड़ सकता भाई मर नहीं सकता भाई डिकलियर एज इंसॉल्मेंट वो दिवालिया भी नहीं हो सकता यह पता डिए उसके बाद बूला, company is a artificial person कैसे बाट इसे नौट फिक्टी से स्पर्सेंट मतलब ऐसा मत बोल दिना तो फेक है जैसे अगर मालो देखेंगे सेपरेट लीगल एंटिटी थोड़ा सा डिफाइन कर दिया इसके बाद क्या केस एक्स्प्लेइन कर दोगे सालोमन वर्सिस सालोमन को तो यह नोट्स देदेंगे चैप्टर नमबर वन